फ्रेंड्स, तो आपके सामने कुछ इस तरह से welcome to photoshop की स्क्रीन नजर आएगी। तो आपको अपनी एक इमेज को ओपन करना है। इमेज ओपन करने के लिए आपको यहाँ से ओपन पे क्लिक करना है और आपको अपनी इमेज ओपन कर लेनी है, जिस भी इमेज में आपको अपना passport size तैयार करना है। तो मैं एक इमेज ओपन कर लेता हूं जिसका मुझे एक passport size बनाना है। तो मैंने ये इमेज को ओपन कर लिया है। फ्रेंड्स, passport size बनाने के लिए ज्यादातर बैकग्राउंड को प्लेन रखना पड़ता है। तो आप जब भी passport size बनाए तो एक प्लेन बैकग्राउंड पे फोटो क्लिक करें और फिर उसका passport size तैयार करें ताकि उसकी बैकग्राउंड चेंज करने में आसानी हो सके। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले इसमें हम एक साइज डालेंगे। यहाँ से हम क्रॉप टूल सेलेक्ट करेंगे, यहाँ क्रॉप टूल पे जाएंगे और यहाँ एक चीज ध्यान रखने वाली बात है, यहाँ ऊपर आपको रेशो दिखाई देगा। जब आप फर्स्ट टाइम काम करोगे तो यहाँ पे रेशो दिखाई देगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करके और यहाँ से डब्ल्यू एक्स एच एक्स यानी कि विड्थ और हाइट रेजोल्यूशन पे सिलेक्ट करना। यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हमें अपना passport size डालना है। आप जो भी अपना passport size डाले वही आप इसमें डाल लेना। मैं 1.3 और इंच में करता हूँ और इसमें मैं हाइट में 1.5 और इंच रखूंगा और रेजोल्यूशन में इसमें 300 रखूंगा। तो इस तरह से आपको अपना passport size डाल लेना है और फिर यहाँ से हम इसको इस तरह से सिलेक्ट करेंगे इमेज को। हमें जितनी इमेज चाहिए है वो एरिया यहाँ से हम इसको सिलेक्ट करेंगे। तो इस तरह से हमें इसको सिलेक्ट कर लेना है और अगर ये थोड़ी आपकी इमेज तिरछी दिखाई दे तो आप माउस को बाहर की तरफ ले जाके और यहाँ से इस तरह आप इसको सीधा कर सकते हैं और फिर आप एंटर प्रेस करेंगे या ऊपर यहाँ से चेक के निशान पे क्लिक करेंगे तो हमारी ये passport size में कन्वर्ट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, साइज देने के बाद हमें कलर करेक्शन करनी है। उसके लिए हम कंट्रोल एम प्रेस करेंगे या फिर आप यहाँ पे इमेज में जाके और यहाँ एडजस्टमेंट पे जाके यहाँ से कर्व्स पे क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ से हम इसको थोड़ा इस तरह से लाइट करेंगे फोटो को, जितने हमें आवश्यकता है हम उतनी इसको लाइट डार्क यहाँ से कर सकते हैं और फिर यहाँ पे ओके करेंगे। अब हमें इसका कलर बैलेंस बनाने के लिए कंट्रोल दबा के बी प्रेस करना है। तो फ्रेंड्स, ये इस तरह से हमारा कलर बैलेंस ओपन हो जाएगा। यहाँ से हमें इसके जो भी टोन्स वगैरह कम करनी है, जैसे इसमें येलो टोन ज्यादा दिखाई दे रही है तो मैं इसको ब्लू की तरफ इस तरह से ले जाऊंगा तो ये येलो टोन कम हो जाएगी। और रेडनेस कम करने के लिए आपको इस तरफ इसको करना है। तो इस तरह से आप अपने कलर बैलेंस अपने हिसाब से यहाँ से सेट कर सकते हो और फिर ओके पे क्लिक करना। अब फ्रेंड्स, इसको थोड़ा ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट करने के लिए यहाँ इमेज में जाएंगे, यहाँ ऊपर, और फ्रेंड्स यहाँ से हम एडजस्टमेंट पे जाके यहाँ ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट पे क्लिक करेंगे और फ्रेंड्स इसको यहाँ से हम ब्राइटनेस जितना चाहे उतना बढ़ा सकते हैं इमेज के अनुसार, और कॉन्ट्रास्ट यहाँ से हम जितना चाहे उतना घटा बढ़ा सकते हैं अपनी इमेज के अनुसार। यहाँ से हम ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट इसका बढ़ा सकते हैं और फिर यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। और फ्रेंड्स, बैकग्राउंड इसमें थोड़ी येलो पेन में दिखाई दे रही है तो मैं इसे पूरी तरह से व्हाइट करना चाहता हूँ। तो फ्रेंड्स, उसके लिए यहाँ से हमें मैजिक टूल सेलेक्ट करना है। ये हमारा मैजिक टूल है और यहाँ पे हम मैजिक टूल सेलेक्ट करेंगे और इसको यहाँ पे इस तरह से इसका सिलेक्शन करेंगे।
बाकी जो एरिया आपका रह जाए उसे शिफ्ट प्रेस करके और फिर से यहाँ पे इस तरह से हम इसका सिलेक्शन कर लेंगे। अगर इसमें आपको इस तरह से ज़्यादा अगर ये शर्ट पे आ जाए तो आपको यहाँ से ऊपर एक बार इसको फिर से हटा देना है और इसका ये टोरेंस यहाँ से कम कर देना है। ये 32 पे है तो मैं इसको फिलहाल 20 पे कर लेता हूँ और फिर से मैं इसको इस तरह से सिलेक्ट करूँगा। तो ये अब इस तरह से ये शर्ट पे दिखाई नहीं देगा क्योंकि टोरेंस मैंने इसका कम कर दिया है। और फिर से यहाँ से हम इस तरह से इसको सिलेक्ट करेंगे। अब हम इसमें फेदर डालेंगे। फेदर से हमारे जो ये कटिंग वगैरह होगी इसकी बैकग्राउंड की, तो इसमें इसका सिलेक्शन मिक्स हो जाएगा, नहीं तो फेदर नहीं लगाएंगे तो उसमें फिर वो अलग से दिखाई देगा। तो यहाँ से हम राइट क्लिक करेंगे। ध्यान रहे आपका सिलेक्शन वही होना चाहिए टूल, तभी ये राइट क्लिक करना है। और इस तरह से यहाँ पे नीचे आके यहाँ फेदर पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे अपनी इमेज के अनुसार फेदर लगाना है। ये मेरा passport size है तो मैं इसमें एक का फेदर लगाऊंगा। आपको अपनी इमेज के अनुसार लगा लेना, साइज के अनुसार, और ओके पे क्लिक करना है। अब यहाँ नीचे बैकग्राउंड में व्हाइट कलर रखना है और आपको डिलीट बटन प्रेस कर देना। और यहाँ से आपको कंटेंट सिलेक्ट करना है। यहाँ पे जाएंगे आप, यहाँ बैकग्राउंड को सिलेक्ट करेंगे और ओके करेंगे तो इस तरह से ये हमारी बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगी। थोड़े बहुत जो ये आपको दिखाई दे रही है हेयर वगैरह, तो आप लेसो टूल से यहाँ से सिलेक्ट करके और इस तरह से आप इनको रिमूव कर सकते हैं। यहाँ पे जाके और फेदर लगा के और डिलीट बटन प्रेस करेंगे तो ये हमारी इस तरह से चेंज हो जाएगी। अगर आपको अलग से थोड़ा बहुत जो बाकी ऐसे दिखाई दे तो उसको इस तरह से यहाँ पे फिर राइट क्लिक करके फेदर लगा के और ओके करके डिलीट बटन प्रेस कर देना और ओके कर देना। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमारी बैकग्राउंड इसमें चेंज हो जाएगी। तो फ्रेंड्स अब इसमें थोड़ी चेहरे की फिनिशिंग करने के लिए हमें यहाँ से मिक्सर टूल सेलेक्ट करना है। यहाँ ब्रश पे जाएंगे और यहाँ से ये हमारा मिक्सर टूल ब्रश है, इसको हम सिलेक्ट करेंगे और यहाँ ऊपर हम इसको क्लीन ब्रश पे रखेंगे। यहाँ से हम कस्टम पे रखेंगे इसको। और फ्रेंड्स यहाँ से इमेज के अनुसार हम इसको घटा बढ़ा सकते हैं, लोड को भी हम कम ज्यादा कर सकते हैं, मिक्स को भी हम कम ज्यादा कर सकते हैं। तो आप ये अपने इमेज के अनुसार एक बार चेक करके जरूर देखना, तभी आप इमेज पे इस ब्रश का इस्तेमाल करना। आपको इस तरह से इसको सिलेक्ट करना है। ध्यान रहे आपको सिर्फ ये चेहरे चेहरे पे यूज करना है, आंखों और बालों पे इसको यूज ना करें, बिल्कुल हल्के हल्के से। तो इस तरह से हम इसकी फिनिशिंग बहुत आसानी से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ब्रश को साइज को छोटा बड़ा करके अपने इमेज पे इस तरह से इसको हल्के हल्के यूज करना है और सिर्फ स्किन स्किन पे इसको यूज करना है, बालों पे और आंखों पे इन पे इसको यूज ना करें। इस तरह से हमारे फोटो में फिनिशिंग बहुत अच्छे से हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये हमने इसमें फिनिशिंग भी कर ली है। अब हमारी इसमें नेक्स्ट बारी है इसको शीट पे लेके जाना। सबसे पहले हम इसमें कंट्रोल ए प्रेस करेंगे, जिससे कि हमारी इमेज में चारों तरफ ये सिलेक्शन बन जाएगा। अब हम इसमें बॉर्डर लगाएंगे, उसके लिए यहाँ हमें एडिट पे जाके और यहाँ हमें स्ट्रोक पे जाना है। यहाँ से हमें कलर सेलेक्ट करना है, कलर पे क्लिक करेंगे और मैं ब्लैक में बॉर्डर लगाता हूँ, तो आप चाहे तो किसी भी कलर में यूज कर सकते हैं। तो मैं ब्लैक पे सिलेक्ट करूंगा और ओके करूंगा और यहाँ से मैं पिक्सल 5 रखूंगा और इसको मैं लोकेशन को यहाँ सेंटर में ही रखूंगा, क्योंकि मुझे ये बॉर्डर सेंटर में चाहिए। और मोड को नॉर्मल पे और ओपेसिटी 100 रखूंगा और फिर इसको मैं ओके करूंगा। तो ये हमारी इमेज में इस तरह से बॉर्डर तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अब इसे हम कंट्रोल सी करके और इसको कॉपी कर लेते हैं और अब हमें एक न्यू शीट ओपन करनी है। उसके लिए आप यहाँ फाइल से भी न्यू शीट ओपन कर सकते हैं या न्यू पे क्लिक करेंगे और आपको जो भी शीट चाहिए वो शीट आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। यहाँ फिलहाल आपको पिक्सल नजर आएगा तो यहाँ पे आपको इंच में सिलेक्ट कर लेना। और फ्रेंड्स यहाँ पे आपको जिस भी साइज में चाहिए आप उस साइज में इसको रख सकते। तो फ्रेंड्स मैं इसको फिलहाल फाइव बाई सेवन की शीट पर तैयार करना चाहता हूँ, तो मैंने ये फाइव बाई सेवन की शीट इसमें तैयार कर ली है और यहाँ क्रिएट पे क्लिक करूंगा तो ये इस तरह से हमारी शीट ओपन हो जाएगी। तो फ्रेंड्स मैं इसको रोटेट करूंगा यहाँ इमेज में जाके और यहाँ पे हमें इमेज रेजोल्यूशन पे जाके और 90 डिग्री पे इसको रोटेट कर देना। तो फ्रेंड्स ये शीट हमारी इस तरह से रोटेट हो जाएगी। अब हमने जो अपने पासपोर्ट को कंट्रोल सी से कॉपी किया था, यहाँ पे हम उसको कंट्रोल we से पेस्ट करेंगे, कंट्रोल we, तो ये हमारी इमेज यहाँ पे पेस्ट हो जाएगी। और इसको यहाँ ऊपर की तरफ ले जाके और अपने कीबोर्ड के एरो बटन से नीचे साइड में इस तरह से हम इसको सिलेक्ट करेंगे। और अब हमें इसको कंट्रोल जे करके एक कॉपी कर लेना है और एरो बटन से यहाँ पे इस तरह से लेके आएंगे। यहाँ हम इसको इस तरह से छोड़ देंगे और फिर से हमें इसको कंट्रोल जे करके एक कॉपी तैयार कर लेना है और इस तरह से हमें इनको सिलेक्ट कर लेना है। कंट्रोल जे करके फिर से यहाँ पे लेके आएंगे और फिर से कंट्रोल जे करेंगे और फिर इसको यहाँ पे हम इस तरह से लेके आएंगे। इस तरह से आप अपने शीट पे passport size ये इस तरह से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये तो हमारे पांच फोटो हो गए हैं। अब इन्हें हम कॉपी करेंगे। मैं इनको कंट्रोल ई प्रेस करूंगा 4 टाइम, तो ये हमारे पांचों इसमें सिलेक्ट हो जाएंगे। आप यहाँ लेयर में भी देख सकते हैं ये हमारे पांचों इसमें सिलेक्ट हो गए। और मैं फिर से कंट्रोल जे करूंगा और नीचे एरो वाले बटन से इसको नीचे करूंगा। इस तरह से ये हमारे इसमें 15 फोटो फाइव बाई सेवन की शीट पे तैयार हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से फिर आप इनको अपनी फाइल में जाके और सेव एज पे जाएंगे इस तरह से, और जहां चाहे आप इसको वहां पे सेव कर सकते हैं। मैं इसको जेपीजी कर लेता हूं। यहाँ ये हमारा जेपीजी है और इसको मैं यहाँ पे सेव पे क्लिक करूँगा तो ये हमारी यहाँ से क्वालिटी हम इसकी 12 पे रखेंगे, फुल पे, और यहाँ ओके करेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप अपने photoshop में passport size बहुत आसानी से बनाना सीख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। तो नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे passport size एक्शन द्वारा वन क्लिक में कैसे तैयार करते हैं। तो फ्रेंड्स तब तक के लिए thank you.